कई बार लोगों से सुनते हैं मैं इंटरमिटेंट फास्टिंग पे हूँ। इंटरमिटेंट फास्ट यानी क्या होता है, ये हमारे मन में आखिर हो जाता है कई बार। और हम लोग किसी से सुन लेते हैं, वो कहता है कि मैं इंटरमिटेंट फास्टिंग पे हूँ, तो आप सोचते हैं यार ये है क्या सिस्टम, और हम उससे पूछना भी चाहते हैं भाई ये चीज़ क्या है बता तो दो। हम ये भी तो दिखाना चाहते हैं कि हमें सब चीज़ों का पता है। तो देखिए इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब आखिर होता क्या है। इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब होता है, वैसे तो इसका सही नाम होता है intermittent, और इसका मतलब फास्टिंग का मतलब तो आपको पता है व्रत, यानी कि इसके अंदर वो इंसान एक विंडो डिसाइड करता है, यानी कि एक समय डिसाइड करता है कि मुझे किस समय से किस समय के बीच खाना खाना है। इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब असलियत में तो ये होता है कि आप बारह या अठारह घंटे खाना ना खाएं और बाकी जो पाँच छः घंटे बचे हैं उनके अंदर खाना खाएं। खाना खाना किस तरीके का है उस पर ज़्यादा जोर नहीं दिया जाता, वैसे अनहेल्थी तो नहीं खाया जाता, लेकिन अच्छा खाना खा करके आपको एक डिसाइड करना होता है कि मैं इस समय खाना खाऊंगा और बाकी के समय खाना नहीं खाऊंगा, तो उसको ही बोला जाता है इंटरमिटेंट फास्टिंग। यानी कि अगर आप अपने शरीर को अठारह घंटे ऐसे देंगे जिसमें सिर्फ आप पानी पिएंगे, खाना नहीं खाएंगे, तो आपका शरीर जो बीमारियां हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो आपके शरीर में दिक्कत है, उसको ठीक करता है। तो उस तरह से आप समझ सकते हैं कि वो रिकवरी या जब वो हमारी प्रॉब्लम्स को रिवर्स करने का समय होता है, हमारा शरीर हमारे शरीर को हील करता है, ठीक करता है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोग जान पाए इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब क्या होता है। अगर जानकारी अच्छी लगी लाइक करना, वीडियो को शेयर करना दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा लो ताकि ऐसी वीडियोस और मिलती रहे।